भरत पूर की जहां एक बार फिर कोरोना अपने पैर पसार रहा है जिले में शुक्रवार को 40 केस मिले हैं कोरोना वैक्सीन की सिर्फ 3700 डोजी बची है जो परियाप्त नहीं होंगी वैक्सीन के लिए जिलो को लंबा इंतिजार करना पड़ सकता है मुख्य चुकित सैवं स्वास्थ अदिकारी जॉक्टर कप्तान सिंग ने बताया कि लोगों ने मास्क पहनना बंद कर दिया था और गाइडलाइन्स की पालना भी नहीं कर रहे हैं वहीं बढ़ते कोरोना संक्रमन को देखते हुए जिले में नाइट कर्फ्यू लगा दी गई उधर जयपूर के गई